राजस्थान चुनाव में दो दिग्गज नेताओं को सता रहा है हार का डर। बता दें कि गहलोत कैबिनेट में शामिल जयपुर शहर के दो दिग्गज विधायकों को अपनी मौजूदा सीट से हार का डर सता रहा है। ऐसे में इन दोनों विधायकों की इच्छा अपनी सीट की बजाय दूसरी सीट पर जाकर चुनाव लड़ने की है। इसके लिए दोनों की नजर सुरक्षित सीटों पर है। दोनों ही नेता पूर्व में इन सीटों से विधायक भी रह चुके हैं। दरअसल झोटवाड़ा से विधायक और कृषि मंत्री लालचंद कटारिया अपनी मौजूदा सीट से चुनाव लड़ना नहीं चाहते। वहीं हवा महल सीट से विधायक और जलदाय मंत्री महेश जोशी भी इस सीट से चुनाव लड़ने के इच्छुक नहीं हैं। वहीं आपकी जानकारी बता दें कि ऐसा ही कुछ माहौल देखने को मिल रहा है कामा विधानसभा में। जी हां, कामा विधानसभा में मौजूदा विधायक जाहिदा खान, राज्य शिक्षा मंत्री जाहिदा खान को भी हार का डर सता रहा है और साथ ही उनको टिकट कटने का भी डर सता रहा है, क्योंकि जिस तरीके का विरोध कामा विधानसभा में मंत्री जाहिदा का देखने को मिल रहा है, उससे कहीं ना कहीं इस बात का डर अभी भी बना हुआ है कि उनका टिकट काट ना दिया जाए। सूत्रों की माने तो दोनों ही विधायकों के यहाँ एंटी इनकम्बेंसी ज्यादा है। कार्यकर्ताओं के साथ साथ आम जनता की भी नाराजगी इन्हें झेलनी पड़ रही है, जिसके चलते इन मंत्रियों को अपने विधानसभा क्षेत्र में हार का डर सता रहा है। बताया जा रहा है कि इसी को देखते हुए मंत्रियों ने सुरक्षित सीटों पर नजरें गड़ा दी हैं। विश्वस्त सूत्रों की माने तो कैबिनेट मंत्री कटारिया झोटवाड़ा की बजाय आमेर और जोशी हवा महल की बजाय किशनपोल से चुनाव लड़ना चाहते हैं। कटारिया जहां पूर्व में आमेर, आमेर से विधायक रह चुके हैं, तो जोशी भी किशनपोल से विधायक रह चुके हैं। हालांकि पार्टी हाईकमान किसी भी विधायक के सीट बदलने के पक्ष में नहीं बताई जा रही है। इधर भले ही कटारिया, आमेर और जोशी किशनपोल से चुनाव लड़ना चाहते हों, लेकिन यहां भी उनके सामने चुनौतियां कम नहीं हैं। किशनपोल से अमीन कागजी विधायक हैं, तो आमेर से सचिन पायलट के खास माने जाने वाले प्रशांत शर्मा टिकट मांग रहे हैं। प्रशांत को टिकट दिलवाने के लिए पायलट एडी चोटी का जोर लगाए हुए हैं। किशनपोल से विधायक कागजी का दावा मजबूत है। ऐसे में चर्चा यही है कि अगर इन सीटों पर जोशी और कटारिया की बात नहीं बन पाती है तो फिर इन्हें अपनी मौजूदा सीट से ही चुनाव लड़ना होगा। ऐसा ही कांग्रेस, कांग्रेस पार्टी के विधायक कामा से जाहिदा खान के साथ भी है कि जिस तरीके से उनका विरोध लगातार कामा विधानसभा में देखने को मिल रहा है, क्योंकि बहुत सारे कांग्रेस के कार्यकर्ता जयपुर गए और उसके बाद अब दिल्ली जाकर के लगातार नारेबाजी कर रहे हैं और जायदा खान का टिकट काटने का जमकर विरोध कर रहे हैं कि उनका टिकट काटा जाना चाहिए। ऐसे में हाई कमान के लिए भी अपने आप में बड़ी चुनौती है कि आखिरकार किसको टिकट दिया जाए और जायदा खान को अगर चुनावी मैदान में उतारा जाता है तो उनकी जो सीट है वो कहीं ना कहीं खतरे में पड़ सकती है। खैर, इस रिपोर्ट को लेकर आप क्या कुछ सोचते हैं, आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।